अब कल की जो केस स्टडी थी उसके बारे में बोलता हूं, तो उसमें मैंने बोला था कि वहां पे जो कॉन्सेंट्रेटेड कॉल लिया गया था कि आ, कम स्टॉक, मतलब जो नंबर ऑफ स्टॉक्स बहुत कम और fifty sixty percent fifty eight to sixty percent small cap में है, twenty twenty one percent mid cap में है और twenty twenty one percent large cap में है। ये एलोकेशन था। एंड ओवरऑल इस पोर्टफोलियो का पूरे लास्ट वन ईयर का रिटर्न छब्बीस परसेंट है, पच्चीस छब्बीस परसेंट का। विजाविज अगर मैं पूरा डाइवर्सिफाई यही इंडेक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से या कैटेगरी एवरेज के पॉइंट ऑफ व्यू से रिटर्न निकालता हूं, so that return is between fifty five to sixty percent. So वो मतलब वो कॉम्बिनेशन का तो under performance almost thirty percent का अंडर परफॉर्मेंस वहां पे नजर आ रहा है। सो, ये अब लोग बोल रहे हैं अरे सर आप तो बोलते हो आपका ऑब्जेक्टिव अचीव हो गया तो क्या प्रॉब्लम है, वो तो ऑब्जेक्टिव तो बारह परसेंट का था ना, फिर तो अचीव हो गया तो उसमें क्या। सो, एक चीज समझो, सो ऑब्जेक्टिव बारह परसेंट का था, इसका मतलब ये नहीं है कि बेंचमार्क बहुत भाग गया, कैटेगरी एवरेज बहुत भाग गया, नहीं मेरा तो ऑब्जेक्टिव बारह परसेंट का अचीव हो गया। सो, वो वहां पे मतलब क्योंकि ऐसे साल रहेंगे उसमें आपका भी पार्टिसिपेशन अच्छा होना जरूरी है, आपके रिटर्न्स भी अच्छे होने जरूरी है, क्योंकि जब मार्केट परफॉर्म नहीं करेगा at that point of time क्या आपका पोर्टफोलियो फिर भी मार्केट को आउट परफॉर्म करके ऊपर जाएगा क्या? Is that the guarantee we are having with our portfolio? So that's the thing. It's not about demeaning, demotivating somebody from investing into stocks. No, not at all. If you are under outperforming uh, the markets, benchmarks and category average, so there is no problem. तो ऐसा कुछ बिल्कुल उसमें ये नहीं कर रहे, बट उसमें ये नहीं बोल सकते हम कि नहीं नहीं मतलब ओवरऑल तो I am I am very happy with this particular process. See, happiness के लिए बहुत सारी चीजें हैं लाइफ में, सो, उसके लिए मतलब अंडर परफॉर्मेंस के साथ हैप्पीनेस, मतलब I still remember one of my मतलब uh, मेरा बेटा बैडमिंटन खेलता है, तो एक uh, उसके साथ और एक बैडमिंटन खेलता है, उसके पिताजी हमेशा बोलते कि उनको अब टिपिकल एक कोचिंग में ये होता है कि हाँ you should enjoy your game and this, सब बढ़िया हो जाएगा, फिर वो तुम ये हो गए।
True.
तो उन, उनको उनका एक बहुत सही है, बोले एंजॉय करना है ना गेम में तो सक्सेस एंजॉय करो, बोले अदरवाइज अगर आपको मतलब वो आपको it's like a if you have taken it as a career so then take it as a career and try and achieve the new heights and वहां पे सक्सेस एंजॉय करो।
True.
ये प्रोसेस एंजॉय करने के चक्कर में सारा ही गड़बड़ हो सकता है। So we need to have that goal in mind and वहां पे पार्टिसिपेशन अगर मार्केट कर रहा है तो अपना भी पार्टिसिपेशन होना जरूरी है।
True.
So that is the point we will have to understand and sometimes accepting these things is very important. So उसमें uh, मतलब अगेन uh, सबसे बड़ा प्रॉब्लम मैंने यही देखा है and I have also gone through that. My phase was between two thousand four to two thousand eight.
कि जब मार्केट भाग रहा था, स्टॉक मार्केट भाग रहा था, वन वे मार्केट भाग रहा था, तो ऐसा ही होता था। मुझे भी मतलब अलग है, अरे बस मुझे तो सब पता है, मुझे तो I know everything. So I think Gaurav also knows that कि when M B A days were there, so सबको लगता था बाप रे कि इसको कितना पता है। दो हज़ार आठ के अंशा, और वो मुझे भी लगता था कि मुझे बहुत पता है भाई, मुझे तो सब कुछ पता है। दो हज़ार आठ में जब फॉल हुआ और वो ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस में फॉल देखा और साठ परसेंट इंडेक्स नीचे जाते हुए देखा, सो, और उसके बाद जब हम इन्वेस्टर्स के साथ मीटिंग्स वगैरह हो रहे थे, तो मैं पूरा फिर भी लेहमन के बाद भी अपना जोश लेके मैं लगा हुआ था इन्वेस्टर्स के साथ मीटिंग वगैरह करने में। सो then दो हज़ार जो वो जोश में दो हज़ार नौ में I still remember, ऐसे मैं डिस्कस कर रहा हूँ, क्लाइंट को समझा रहा हूँ, नहीं नहीं this is best opportunity, ऐसा वैसा, और टीवी पे सत्यम स्कैम आ रहा था। तो उन्होंने बोला ये क्या हो रहा है यार तुम्हारे, ये तुम बोल रहे हो इन्वेस्ट करो, ये तो सत्यम स्कैम, और उसके बाद धड़क। मैं बोला सर सॉरी, चलो बैग पैक करो, चलो निकलो यहाँ से। मतलब चार बार मैंने जाके वो लेटर पढ़ा था कि, कि वो जो लिखा था मिस्टर राजू ने टू सेबी कि क्या क्या हुआ। बोला भाई कैसे यार, मतलब this is so I think lot of things we learn from. So अगर किसी को सही में लग रहा है कि भाई मैं uh, यहाँ पे uh, मतलब इस पे ऑफिस में बैठ के सिर्फ नंबर्स देख के, एनुअल रिपोर्ट, सिर्फ एनुअल रिपोर्ट्स पढ़ के वगैरह, यही चीज सारी चीजें होंगी। I am not trying to again large cap side में शायद हो भी जाए, but small cap mid cap में तो मतलब पता भी नहीं चलेगा कि क्या हो रहा है, कि अगर आप ऑफिस में बैठ के ये चीज कर रहे हो। एंड when and point क्या होता है अल्टीमेटली कि when I am going and meeting with lot of fund managers, तो वहां वही होता है ना कि जब वो उनका प्रोसेस देखा जाता है कि अरे डेढ़ से डेढ़ सौ दिन का ट्रैवलिंग होता है उनका, to just go and meet the managements, understand the business, meet the dealers, distributors, customers, अलग अलग फीडबैक लो, क्या क्या इकोसिस्टम्स है उनके, वहां से समझ के वो पूरा एनालिसिस करके then they take a call. So it's not कि हाँ भाई हाँ चलो एक एक्सेल शीट चला लिया, हाँ भाई ये वैल्यूएशन बढ़िया है चलो कर लो, ठीक है, मतलब एक सपोर्टिंग के लिए वो चीज हो सकती है, but that could not be the gist of investing. And again बहुत सारे लोगों को फिर से थोड़ा सा बुरा लग सकता है कि a lot of time people are reading a lot of books, and books read करने के बाद सही में लग रहा है कि हाँ ठीक है अब बुक बुक रीडिंग हो गई, अब चलो अब अब इन्वेस्टिंग हम डायरेक्ट स्टॉक्स में करते। नो it is not. वो मतलब I think वो लास्ट स्टेज है, वो वो शायद आपको और ज्यादा मतलब ब्रॉडर लेवल पे जब आप घुस गए हो कंपनीज में, तो वहां पे वो बुक से कुछ कुछ चीजें आपको हेल्प कर सकती है। बट अगर कोई सोच रहा है कि हाँ ये पांच सात बुक हो गई, चलो भाई ये बुक्स हो गई, अभी now I know how what to do, so I think this is it will not happen.
हम्म।
And again अगर मैं फिर से प्लीज रिक्वेस्टिंग you all कि अगर किसी को लग रहा है कि नहीं नहीं हम तो मतलब ये कर रहे हैं, अगर आप कर रहे हो ना आउट परफॉर्म, तो then you are really doing well, no doubt, and then there is no need to change. हम ये नहीं बोलेंगे अरे नहीं नहीं वो तो तुम्हारा लक था, ऐसा कैसे हुआ। अगर तुम्हें लग रहा है कि प्रॉपर आपके एनालिसिस से हो रहा है, वो सारी चीजें आप अचीव कर पा रहे हो, वो सारी चीजें हो, मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो it's not that कि everybody we are saying अरे नहीं नहीं ये क्या कर रहे हो वो क्या कर रहे हो, no not at all. There will be some portfolios जो कर रहे हैं, बट मेजोरिटी जो हम देख रहे हैं, एटलीस्ट हम जो डिस्कशन कर रहे हैं लोगों के साथ, जब वो पोर्टफोलियोज देखे जा रहे हैं तो वहां पे अंडर परफॉर्मेंस सीधे सीधे समझ में आ रहा है।
hmm.
I will not name, पर आज आजकल बहुत सारा एक स्मॉल केस बहुत फेमस है, आ, तो वो आज आज भी एक मीटिंग हुई थी, तो वहां पे the small case was completely concentrated on small and mid and even micro caps also.
तो
And the last one years, दस जुलाई को वो स्मॉल केस ली थी, आज क्या है पांच जुलाई, सो अभी तक एक साल भी नहीं हुआ है, and the absolute returns are around twenty six percent, twenty six percent का एब्सोल्यूट रिटर्न है। स्मॉल और मिड कैप, स्मॉल कैप और माइक्रो कैप एक्चुअली वो एलोकेशन मेजरली, तो स्मॉल और माइक्रो कैप के अगर आप इंडेक्स भी निकालो या फिर फंड्स भी निकाल लो जो कैटेगरी एवरेज के रिटर्न है, उसके कंपैरिजन में कम से कम thirty two to thirty four percent का अंडर परफॉर्मेंस है वो पीएमएस का या फिर वो स्मॉल केस का। तो ये समझना होगा हमें ये सब चीजें कि अगर नहीं है वहां पे रिटर्न तो it's okay, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो ये एक बहुत ब, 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 बड़ा मिसकंसेप्शन हो चुका है कि नहीं नहीं म्यूचुअल फंड्स तो रिटेल इन्वेस्टर के लिए होते हैं, वो क्या क्या मतलब उसमें तो मतलब उसमें कुछ मजा नहीं होता। You need stocks to be मतलब find out the multi baggers. I am doing one study आज, मतलब वो ऑलमोस्ट आ गया मेरे पास सारा data and I am going to make lot of videos on that कि ये जो मल्टी बैगर मल्टी बैगर stocks की हम बातें करते हैं ना, कि कैसे ये different small cap funds, mid cap funds are holding these companies and they have become multi baggers five times, ten times, fifteen times, twenty times and even somewhere twenty eight, thirty four times also.
हम्म।
तो वो कौन सी कंपनीज है, कैसे है, वो सारी चीजें। बट प्रॉब्लम ये है गौरव, उसमें से when I am going to talk about the companies ना, people will start okay ये कंपनी में इन्वेस्ट कर दे, they will not think अच्छा ये फंड में जाके इन्वेस्ट कर देते हैं। सो I think मतलब कहाँ हमें यही चीजें समझनी है कि वो मल्टी बैगर अगर कोई कंपनी का स्टॉक बन रहा है तो वो इसलिए बन रहा है because institutional investors उसमें अच्छा खासा एलोकेशन ले रहे हैं and that is the reason, तभी मतलब ये मल्टी बैगर होती है चीजें, because वो साइजेबल पोजीशन वहां पे बिल्ड करते हैं and they stay invested for long term, तो उस हिसाब से वो करता है।
hmm. तो
बट यहाँ बहुत बार मतलब अगर एक एग्जांपल के तौर पे एक कंपनी है जिसमें आ, किसी स्मॉल कैप फंड्स ने इन्वेस्ट किया, तो वो डिक्लेरेशन आता है पंद्रह तारीख को जब उनका फैक्ट शीट बाहर आता है, पोर्टफोलियोज बाहर आते हैं, और वो अगर उन्होंने लिया है लास्ट महीने बीस पंद्रह बीस तारीख को after the declaration of earlier one, तो फिर मतलब क्या करोगे आप?
तो
तो मतलब एक महीने तक का तो आपका, और इंस्टीट्यूशनल बाइंग है तो कितनी बल्क में आएगी ये भी समझो आप। तो ये I think ये उस हिसाब से uh, वो फॉलो करना will not be a right thing. If they are managing a methodology और उस हिसाब से प्रोसेस फॉलो करके if they are achieving the results, it's okay to go with them. अपना काम है अपने कोर कॉम्पिटेंस पे फोकस करना और वहां से पैसा अर्न करना।
और अपने कोर कॉम्पिटेंस पे और ज्यादा अगर फोकस करोगे, जॉब में और अच्छा करोगे, बिजनेस में और अच्छा करोगे, you will earn more and you will earn more, so obviously your savings will also be more. If your savings will be more, then the investments will also be more. So automatically that is the thing. अगर आप uh, मतलब जो बेस है उसको ही बढ़ाते जाओगे फ्रॉम your core competence, तो I think that is the best thing. और क्या चाहिए आपको? लोगों को लग रहा है मैं ट्रेडिंग करके अपना बेस बढ़ाऊंगा और अपने कोर कॉम्पिटेंस को भूल जाऊंगा, नया कोर कॉम्पिटेंस ढूंढेंगे कुछ और, और नए, फिर उस हिसाब से हम करेंगे। सो I told you ना, योगेश कटारिया जी के ऑफिस में गए थे, सीए इंटर्न्स थे जब ये मतलब क्या करो, क्या लगता है मार्केट में कितने रिटर्न्स आने चाहिए? सो चालीस पचास परसेंट तो आनी चाहिए अपने को रिटर्न्स मार्केट मार्केट से, मतलब हमेशा। बोले हाँ सर उतना तो मिलना ही चाहिए ना, ट्रेडिंग से तो उतना ही मिल जाता है। मैं बोला अच्छा इन्वेस्टिंग नहीं सर, अभी बेस क्या, अपनी कैपिटल नहीं है ना, तो हम ट्रेडिंग ही कर रहे हैं। जब ट्रेडिंग करके हम अच्छा कैपिटल बनाएंगे तो then हम इन्वेस्टिंग शुरू करेंगे। मतलब ट्रेडिंग से अच्छा कब बनाओगे और इन्वेस्टिंग से नहीं बनेगा? नहीं सर, तो ट्रेडिंग से कितना बनेगा सर? इतना इतना बनेगा। और इन्वेस्टिंग से फिर वो आंसर उसको समझ में आ गया, आ रही है तो हम पकड़े गए, इन्वेस्टिंग से तो हम कम बोल रहे हैं अभी। मतलब अगर ट्रेडिंग से चालीस पचास परसेंट इतना कॉन्फिडेंस है तो इन्वेस्टिंग में क्यों जा रहे हो, ट्रेडिंग ही करते रहो फिर। और मतलब धीरे धीरे मतलब people will start finding you, मतलब वो फंड मैनेजर्स आएंगे आपके ऑफिस में, आप कहीं पे भी बैठे हो कि और ये बोलेंगे ये ही तो आप ही तो सर पांच लाख करोड़ मैनेज कर रहे हैं हम, आप तो मतलब आपको तो हम एक परसेंट दे देंगे एक्स्ट्रा, आप आप मैनेज कर लो हमारा पैसा ट्रेडिंग से। ये I think misconception से कब निकलेंगे हमें पता नहीं है। ये इसलिए तो चीख चीख के बोल रहा है ऐसे भी कि भाई ninety five percent of the people are not making money in the market, please understand this. And for हम के, उन्हीं के लिए कर रहे हैं ये वीडियोस, हमें जो टॉप वन परसेंट है वो उनके लिए नहीं है ये, मतलब हम जो बातें कर रहे हैं, हम जो मतलब यहाँ जो जहां जहां से पैसा निकाला जा रहा है रिटेल इन्वेस्टर से, रिटेल ट्रेडर से, हम उनको बोल रहे हैं भाई हम उस कैटेगरी से निकलते हैं बाहर, आ जाओ इधर इन्वेस्टर की इसमें, क्योंकि वो जीरो सम गेम है, somebody will win somebody will lose. तो हमें यही करना है कि भाई हम वो जो लूज कर रहे हैं उनकी कैटेगरी में जाके ना बैठे, बस that's the thing we will have to follow.